हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 18 का रिव्यू बहुत टाइम से पेंडिंग था, आप लोग बोल रहे थे कब लेके आओगे रिव्यू वीडियो, कब लेके आओगे। तो उसके लिए सबसे पहले तो मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ आप लोगों को, क्योंकि आप जानती है कि नए आईफोन जो है वो आए हुए हैं, उसके ऊपर बहुत सारा काम था और दूसरे भी बहुत सारे वीडियोस थे जो मैं रिलीज कर रहा था। अभी बीबीडी सेल भी आ रही है तो उसकी वीडियो भी मैंने बनाई हुई है। बाकी जो बीबीडी सेल में कमाल के ऑफर्स है वो अगर आप चेक करना चाहते हैं तो यूट्यूब शॉपिंग से भी आप वो ऑफर्स चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा व्यू प्रोडक्ट्स जैसा कुछ, तो उस पर आप क्लिक कर सकते हो और उसमें मैंने वो सारी डील्स जो बीबीडी सेल में है वो यहाँ पे ऐड करके रखी है। तो अगर आप iPhone 15 लेना चाह रहे हो, 15 प्लस लेना चाह रहे हो, बहुत सारे कमाल के ऑफर्स, कमाल की डील्स है, वो सब आपको वहां पे देखने मिल जाएगी। तो उसको चेक आप कर सकते हो, फ्लिपकार्ट पे ही लेके जाएगा आपको वो डायरेक्टली, और यूट्यूब के जरिए से आप कर सकते हैं वीडियो के अंदर से ही। अब iOS 18 की बात करें तो यहाँ पे देखिए iOS 18 का जो रिव्यू है, मैं चाहता तो iPhone 16 पे भी कर सकता था, लेकिन मैं जानता हूं कि आप में से मैक्सिमम लोगों के पास iPhone 16 नहीं है, iPhone 15 या उससे ओल्डर मॉडल आप लोग चला रहे हो। यहाँ पे इस वजह से मैं ये जो रिव्यू है हमारा iOS 18 का, ये मैं अपने iPhone 15 पे ही करूंगा जो पिछले एक साल से मेरे साथ है। iPhone 16 अगर है या आपके पास 16 सीरीज का कोई भी फोन है तो उसके लिए भी update आई हुई है। ये देखिए update एक और आई हुई है, जबकि ये 18 पे ही चल रहा है, तो उसको आप update भी कर सकते हैं। लेकिन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, अभी वीडियो देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे मेरा iPhone 15 में लेके आ गया वापस फ्रेम में, 16 को हटा देते साइड में। iPhone 15 के ऊपर जो मैंने यहाँ पे iOS 18 install किया था उसी रात में जब आया था, तो तब से हमारे ऑफिस में फोन यूज हो रहा है, लेकिन मैंने प्रॉपरली आप लोगों के लिए टेस्ट किया इसको, Battery life वगैरह सब कुछ बताऊंगा। अब यहाँ पे देखिए Battery जो अभी करंटली है मेरी वो 7% पे है। इतना कम कभी मैं रखता नहीं, ना मैं एडवाइस देता हूँ, लेकिन यहाँ पे टेस्टिंग के लिए हमको ये सारी चीजें करनी पड़ती, तो कभी भी ये काम आप करना नहीं। अब यहाँ पे सबसे पहले Battery की ही बात करते हैं, क्योंकि Battery अब मेरे फोन की ऑलमोस्ट डेड होने आई है। तो यहाँ पे हम चलते हैं फोन की सेटिंग्स के अंदर और आपको मैं लेके चलता हूँ Battery के अंदर। Battery में सबसे पहले Battery हेल्थ बताता हूँ मैं आपको, तो ये 100% है। साइकिल काउंट 48 है ये फोन का। ये फोन मेरा प्राइमरी डिवाइस नहीं है, लेकिन मैंने इसको अपना प्राइमरी सिम डाल के प्राइमरी डिवाइस के तौर पे यूज किया। दूसरे फोन में मेरा जो सिम था वो, वो सिम मैंने इसमें डाल दिया, गूगल पे वगैरह सारा कुछ सेटअप किया, प्रॉपरली यूज किया इसको। तो यहाँ पे iOS 18 करने की वजह से आपकी Battery हेल्थ गिरेगी नहीं, ये बात तो पक्की है, मैंने उस टाइम वीडियो में बताया था आपको। लेकिन iOS 18 करने के बाद रिकैलिब्रेट जरूर होगी Battery, और रिकैलिब्रेट होने के बाद अगर Battery हेल्थ को गिरना है तो उस टाइम पे गिरेगी, तो आप ब्लेम कर सकते हैं iOS 18 पे। ऐसा तो हर update का होगा, लेकिन ऐसा फिक्र करने की आपको जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे आते हैं Battery के Performance के ऊपर। तो यहाँ पे Battery का Performance कैसा है वो बताता हूँ। तो सबसे पहले देखिए आज जो है ट्यूसडे 24 तारीख है, 24 सितंबर, और मंडे रात को बारह बज के सात मिनट को मैंने इसको चार्जिंग पे से हटा दिया था। एक्चुअली मैं 12 बजे एक्जैक्टली हटाता हूँ, लेकिन थोड़ा सा कुछ खाना वाना खा रहा था तो 7 मिनट ऊपर हो गए। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं आप कि 24 आवर्स बीत गए हैं और उसके ऊपर और 12 घंटे यानी कि 36 घंटे, 36 आवर्स जो है मैंने अपने इस फोन को इस्तेमाल किया है। अगर यही चीज मैं आपको याद दिलाऊं, iOS 17.6.1 पे मैंने एक वीडियो बनाया था, रिव्यू वीडियो, उसके अंदर आप देख भी सकते हैं चैनल में, उसमें ये अगले दिन शाम तक चला था। तो यहाँ पे सिग्निफिकेंटली Battery जो है वो कम हो चुकी है इस फोन की। और Battery कम होने से मतलब है कि Battery life. अब यहाँ पे ये वाला स्क्रीनशॉट है, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने इसको जब रात को 100% चार्ज किया था बारह बज के सात मिनट को, और सुबह जब मैंने पौने आठ बजे चेक किया तो यहाँ पे आप आइडल Battery ड्रेन देख सकते हैं, ये सिवियर है। 7% का आइडल Battery ड्रेन कभी भी आईफोन्स के ऊपर मैंने इतना ज्यादा देखा नहीं जिस आईफोन की Battery हेल्थ 100% है। मेरा जो 15 pro max है वो भी iOS 18 पे आने के बाद ऐसे ही बिहेव कर रहा है, और 15 भी जो है iOS 18 पे आने के बाद ऐसे ही बिहेव कर रहा है। यहाँ पे देखिए आप किन चीजों ने यहाँ पे Battery का इस्तेमाल किया, सेटिंग्स ने, होम एंड लॉक स्क्रीन ने और फाइंड माई ने। अब सेटिंग्स के अंदर आप क्या चेंज करेंगे, कोई ऐप अगर होता है यहाँ पे तो मैं ऐप को डिलीट कर देता, रीइंस्टॉल करता, कुछ कोशिश करता, लेकिन यहाँ पे कुछ किया नहीं जा सकता। तो ये iOS 18 में Battery ड्रेनेज का प्रॉब्लम है ही, और आइडल Battery ड्रेन भी आपको देखने मिल रहा है। फिर से मैं आपको यहाँ पे Battery में लेके आता हूँ, वो फोटोज में था, स्क्रीनशॉट था, फिर से Battery में लेके आता हूँ, Battery life कितनी मिली है एग्जैक्टली वो चेक करेंगे। तो यहाँ पे मंडे को प्रॉपर पूरा दिन इस्तेमाल हुआ, मंडे रात को 12 बजे, यानी कि संडे की रात में जब 12 बजते तो मंडे लग जाता है, तो उस टाइम पे चार्जिंग पूरी कर लिया था मैंने। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 3 घंटा 20 मिनट का स्क्रीन ऑन टाइम जो है वो मुझे मिला है मंडे को, और ट्यूसडे जैसी लगा तो यहाँ पे आज का जो है पौने दो घंटे का स्क्रीन एक्टिव टाइम है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो 5 घंटे का तकरीबन स्क्रीन ऑन टाइम है, जो कि डिसेंट है, खराब नहीं है। Battery life यूजेज में इतनी खराब नहीं मिल रही है फोन की, लेकिन जब आप आइडल स्टेट में रखते हैं तो Battery ज्यादा ड्रेन होती है, तो वैसे ही 7% 10% आपकी Battery खत्म ही हो गई समझ लो। अब यहाँ पे एक चीज और है कि यहाँ पे स्क्रीन एक्टिव टाइम 5 घंटे का मिला है, लेकिन ये 4 घंटे का ही मिलता अगर मैं अपने सारे सोशल मीडिया ऐप्स भी इस फोन में चलाता। मैंने यहाँ पे सोशल मीडिया के नाम पे सिर्फ यूट्यूब ही चलाया है, बाकी फोन कॉल्स मैंने किए, देखिए यहाँ पे भी किया है फोन कॉल, यहाँ पे भी मैंने जो है फोन कॉल किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे Battery ज्यादा इसने कंज्यूम नहीं किया है आज ट्यूसडे को। लेकिन मंडे को मैंने काफी सारे फोन कॉल्स किए और कितने मिनट किए तो यहाँ पे देख सकते हैं आप पौने दो घंटे किए, 2 घंटा यूट्यूब चलाया, और बाकी यहाँ पे जो दूसरे एप्लीकेशन मैंने इस्तेमाल किए, Instagram वगैरह भी थोड़ा है, लेकिन यहाँ पे प्रॉपरली मैंने पूरा जो अपलोडिंग है, Instagram पे रील डालना है, वो सब इस फोन से नहीं किया। अगर वो करता तो ये स्क्रीन एक्टिव टाइम जो है और कम हो जाता, मुझे 4 घंटे का ही मिलता। तो डेफिनेटली यहाँ पे iOS 18.0 स्टेबल वर्जन जो है उसके अंदर Battery का इशू है, Battery life उसमें अच्छी नहीं है, सीवियर Battery ड्रेन आपको उसमें देखने मिल रहा है। अब अगली चीज यहाँ पे बात करते हैं गाइस Storage की। तो यहाँ पे Storage में मैंने आपको बताया था कि कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है iOS 18 के अंदर। Storage के अंदर आपको Storage बढ़ा हुआ ही देखने मिलेगा। तो अभी यहाँ पे देखते हैं कुछ Storage बग जैसा कुछ नजर आ रहा है या नहीं आ रहा है सेटिंग्स, और यहाँ पे जो है हम चलते हैं आईफोन Storage में और यहाँ पे इसको लोड होने देते हैं एक बार और नीचे चले जाते हैं हम एकदम। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिस्टम डेटा जो है 7.7 जीबी है, जो कि डिसेंट है, 10 जीबी, 11 जीबी, 15 जीबी तक भी ठीक है, क्योंकि फ्लक्चुएटिंग रहता है, कम ज्यादा होता है। अगर इसी फोन को जब मैंने iOS 18 पे किया था उस टाइम पे ज्यादा था सिस्टम डेटा शायद, if I am not wrong, लेकिन इसी फोन को अगर मैं और ज्यादा यूज करूं, जैसे मैं अपने iPhone 15 pro max को या फिलहाल अभी मैं 16 pro max पे माइग्रेट हो रहा हूँ, पूरी तरह से हुआ नहीं हूँ, उसको जैसे मैं यूज करता हूँ वैसे यूज करूँ तो यहाँ पे और जो है Storage फ्री हो जाएगा। ऐसे क्यों होता है ये पता नहीं एप्पल का क्या सिस्टम है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं iPhone 15 Pro में सिस्टम डेटा जो है 1.07 सेवन जीबी ही है। तो इस फोन में अभी आठ जीबी दिखा रहा है, लेकिन अगर मैं इसको और यूज करूँ, दो तीन दिन और यूज करूँ, हफ्ता भर और यूज करूँ, तो ये और कम हो जाएगा। अच्छे से ऑप्टिमाइज करके अगर फोन यूज करेंगे तो ये कम रहेगा, लेकिन फिर भी अगर ज्यादा है तो टेंशन मत लीजिए। और यहाँ पे Storage बग जो है बिल्कुल भी iOS 18 में आपको देखने नहीं मिलेगा, इस मामले में अपडेट अच्छा है। अब network की बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे network में देख सकते हैं आप ये नया जो iOS 18 का पूरा कंट्रोल सेंटर है और इसके अंदर आपको wifi, Bluetooth, mobile data, AirDrop सारी चीजें देखने मिलती है और सारी चीजें अच्छी काम करती है। मुझे थोड़ा इशू आया था iOS 18.1 के बेटा 4 के अंदर एयर ड्रॉप वगैरह के अंदर, अभी वो भी सॉल्व हो गया है। इनिशियली थोड़ा सा प्रॉब्लम दे रहा था, शायद बेटा 3 में बेटा 4 में इनिशियल डेज में था, लेकिन इस वाले अपडेट में iOS 18 में ऐसा कोई इशू नहीं है। एयर ड्रॉप अच्छे से काम करता है। यहाँ पे मैं आपको एक एयर ड्रॉप करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए एम वन मैक्स दिखा रहा है, यहीं पे मेरा मैकबुक रखा हुआ है साइड में, यहाँ पे कॉर्नर में अगर आपको दिख रहा होगा तो, तो यहाँ पे इंस्टेंटली ये चला गया। तो एयर ड्रॉप करने में इस वाले जो आईफोन है और इस वाले अपडेट के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो network अच्छा है, कॉलिंग वगैरह में भी कोई दिक्कत नहीं आ रही, कोई कॉल ड्रॉप्स, कोई कॉल फेलियर, वाईफाई कॉलिंग, कुछ प्रॉब्लम जो है नहीं दे रहा है। और Benchmarks भी चेक कर लेते गाइस, क्योंकि जब मैंने अपडेट किया था रात में iOS 18 का स्टेबल वर्जन का जो वीडियो है अगर आपने देखा होगा तो Benchmarks जो है काफी कम निकल के आए थे मेरे iPhone 15 में पहले के मुकाबले, तो वो भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि मैंने अभी जस्ट निकाला है Benchmarks फिर से, तो देख लेते हैं कि कम है या ज्यादा है। तो देखिए अपडेट करने से पहले 17.6.1 अपडेट पे हम चल रहे थे, यहाँ पे 26496736 ये सिंगल और मल्टी कोर का स्कोर था, सीपीयू का बेंचमार्क की बात कर रहा हूं मैं। उसके बाद देखिए कितना कम हो गया था उस रात में जब iOS 18 आया था, 25015802, मतलब सिंगल मल्टी कोर स्कोर दोनों कम हो गया था। अभी सिंगल कोर स्कोर और कम हो गया है, 2491 हो गया है, लेकिन मल्टी कोर स्कोर 6000 प्लस हुआ है, तो 6298 हुआ है, लेकिन अभी भी जो 6700 या 6500 के ऊपर की रेंज थी उससे काफी ज्यादा कम है। तो यहाँ पे मे भी Battery को कंजर्व करने के लिए थोड़ा सा Performance में एप्पल ने यहाँ पे कमी लेके आया, तो ये भी एक इशू है इसके अंदर। वैसे Performance के अंदर कोई दिक्कत आ नहीं रही है, सब कुछ स्मूथ चल रहा है, बट यहाँ पे Benchmarks कम हुए हैं iOS 18 update इंस्टॉल करने के बाद। तो iOS 17 में ज्यादा Performance था, आगे जाके मैं भी ट्वीक करके सब नॉर्मल कर देंगे वो लोग, लेकिन अभी फिलहाल ये है। बाकी जीपीयू का जो स्कोर था उस रात में जब मैंने अपडेट किया था, चेक किया था 23,251, तो उसके मुकाबले अभी थोड़ा सा बढ़ा हुआ ही है, तो इसमें कोई टेंशन नहीं है, गेमिंग के लिए प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको। 23,000 की रेंज में चल रहा है, हायर रेंज में चल रहा है, iPhone 15 की जो रेंज है टॉप टॉप चल रहा है एकदम, लेकिन थोड़ा सा सीपीयू का स्कोर कम यहाँ पे निकल के आ रहा है। और अगर बात करें हम यहाँ पे ब्लूटूथ के Performance की, तो ब्लूटूथ का Performance कैसा है, यह मेरे एयरपॉड्स 4 है लेटेस्ट वाले, इनके साथ ही कनेक्ट करके मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैंने इसके साथ ओपन किया तो यहाँ पे देख सकते हैं आप थोड़ा सा डिले है, इंस्टेंटली यहाँ पे पॉपअप नहीं आया। तो ब्लूटूथ का Performance थोड़ा सा और इंप्रूव हो सकता है, ये पॉपअप वगैरह और इंप्रूव आपको देखने मिल सकते हैं आगे जाके अपडेट्स में। अभी फिलहाल थोड़ा सा हल्का सा स्लो लग रहा है। और यहाँ पे अगर मैं इनको पहनूं तो आप देख सकते हैं ये कनेक्ट इंस्टेंटली हो गए, तो पॉपअप का छोड़ दो, लेकिन कनेक्शन अगर आप देखेंगे तो इंस्टेंटली हो जाता है। और बाकी एयरपॉड्स 4 का आपने अगर रिव्यू वीडियो नहीं देखा है मेरा, वो देखिए, बहुत ही फैंटास्टिक प्रोडक्ट एप्पल ने निकाला है। जिन लोगों को इन ईयर टाइप के ईयरबड्स पसंद नहीं है और उनको नॉइस कैंसिलेशन चाहिए तो ये एक ऑसम प्रोडक्ट है उनके लिए। लेकिन जिन लोगों को इन ईयर टाइप के ईयरबड्स पसंद है और नॉइस कैंसिलेशन चाहिए और प्रो फीचर्स भी चाहिए, उनके लिए फिर एयरपॉड्स प्रो 2 है।
अगर आप ये एयरपॉड्स लेना चाहते हैं, एयरपॉड्स 4 या एयरपॉड्स प्रो 2, तो यहाँ पे मैंने आपके लिए जो शॉपिंग ऐप है यूट्यूब का, यहाँ पे देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगा। जो बेस्ट डील है फ्लिपकार्ट के ऊपर वहां पे आपको देखने मिलेगी, तो चेक करना जरूर उसको। और ये नया फीचर कैसे काम कर रहा है इसके बारे में मुझे बताना। क्या कोई एप्लीकेशन इस वाले अपडेट में क्रैश कर रहा है? तो मुझे तो ऐसा कोई भी एप्लीकेशन क्रैश करता नजर नहीं आया। यहाँ पे देख सकते हैं ये Instagram है, प्रॉपरली जो है काम कर रहा है। यूट्यूब अगर मैं खोल के आपको दिखाऊं तो यूट्यूब भी जो है प्रॉपरली यहाँ पे काम कर रहा है और बाकी जो एप्लीकेशन है वो भी अच्छे तरीके से काम करे, चाहे वो ईमेल हो या आपका कैमरा ऐप हो, कोई भी एप्लीकेशन है, गूगल पे है, प्रॉपर्ली काम कर रहे हैं। आपके जो बैंकिंग एप्लीकेशन है वो भी प्रॉपर्ली काम कर रहे हैं इस अपडेट में। तो अपडेट के अंदर क्योंकि स्टेबल अपडेट भी है और बेटा भी होता तो इतने बाद में जो आए हुए बेटास होते उसमें ये सारे ऐप्स के अंदर प्रॉब्लम नहीं आता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कोई ऐप में दिक्कत आ रही है, प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपने शायद ऐप्स update नहीं किए होंगे। ऐप स्टोर में जाके मैन्युअली एक बार update कीजिए, यहाँ पे आपका जो फोटो होता है उस पर टैप कीजिए, पुल डाउन कीजिए इस तरीके से, और कोई ना कोई update वहां पे आया होगा तो उसको जो है आप update कर लीजिए। अभी देखिए तीन अपडेट्स अभी आ गए, मैंने हालांकि जो है कल रात में update किया था लेकिन फिर से आ गए, तो ये अपडेट्स आते रहते हैं, इनको कर लेना चाहिए time to time. Green screen issue, अब ये एक बहुत बड़ा इशू है Green screen, ये आ सकता है नहीं आ सकता है। सबसे ज्यादा खतरा है iPhone 13 और 14 सीरीज के यूजर्स को। अगर आपके पास 14 pro max है, 13 है, 13 प्रो, 13 pro max है, 14 प्रो है, 14 है, तो ये जो फोन्स है इनमें Green screen आ सकता है। एप्पल की तरफ से कोई भी सपोर्ट इसमें नहीं है। बीकेसी स्टोर और दिल्ली साके स्टोर में कुछ डिवाइसेज है 13 प्रो, 13 pro max पे फ्री स्क्रीन रिप्लेसमेंट करके दे रहे, वो भी झगड़ा वगड़ा करने के बाद, जितना मुझे पता चला है। मैंने पर्सनली जाके चेक नहीं किया, लेकिन ये मुझे पता चला तो मैं आपको बोल रहा हूँ। हो सकता है ये इन्फॉर्मेशन गलत भी हो, एक बार आप चेक जरूर कर लेना अगर कोई इशू आता है तो। लेकिन 13 प्रो, 13 pro max, 13 users और 14 pro max, 14 प्रो और 14 यूजर्स जो है बहुत केयरफुल रहना, Green screen Issue आ सकता है। तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है how to prepare your iPhone for iOS 18 update, वो जरूर देखो। उसमें मैंने बताया अगर आप वो स्टेप्स फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह बिल्कुल भी आपके फोन पे Green screen नहीं आएगा, लेकिन फॉलो नहीं करेंगे तो Green screen Issue आ सकता है। एक सिंपल सी बात बता देता हूँ, चार्जिंग पे लगा के update ना करें। कोई बग्स क्या मुझे यहाँ पे iOS 18 के अंदर देखने मिले या नहीं देखने मिले, तो यहाँ पे ओवरऑल ऐसा कोई बगी नेचर नहीं है इस ओएस का, काफी ज्यादा स्टेबल है। जो बग देखने मिला है वो Battery से रिलेटेड ही बोल सकते हो कि Battery जो है रातों रात ड्रेन हो जा रही है, आइडल Battery ड्रेन ज्यादा है। इसके अलावा सारी चीजें जो है यहाँ पे प्रॉपर ही नजर आ रही है और यहाँ पे इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। और अगर कुछ लोगों को लग रहा है कि फोटोज एप्लीकेशन में यार इतना कचरा भर दिया, ये कर दिया, आप उसको कस्टमाइज कर सकते हो, रीऑर्डर कर सकते हो। आपको नहीं पसंद ये सारी चीजें, रिसेंट के अलावा सब कुछ आपको बंद करना है, बस इस तरीके से बंद कर दो आप। और यहाँ पे जो है इसको टैप करो, देखिए सारी चीजें चली गई, रिसेंट डेज है और आपके फोटोज है बस। तो हर चीज आपके पास है मौजूद, बस आपको देखना है, इस पे क्लिक करना है। क्लिक नहीं करेंगे और फिर रोना रोते रहेंगे तो फिर मतलब यहाँ पे नहीं रहता है। आपको फीचर दिया हुआ है, यूज करना है नहीं करना है कंप्लीटली अप टू you. आप उसको बंद भी कर सकते हैं, आप उसको रख भी सकते हैं। आपको ऐसा लग रहा है क्लटर्ड है, थोड़ा सा कम कर लो, क्लीन कर लो उसको। Apple Intelligence और कॉल रिकॉर्डिंग, Apple Intelligence और कॉल रिकॉर्डिंग जो है Apple Intelligence उसके अंदर बिल्कुल भी आईफोन 15 या 15 प्लस ये दोनों फोन्स के ऊपर नहीं आने वाला है। Apple Intelligence आएगा 15 प्रो, 15 pro max और 16 की पूरी सीरीज में। लेकिन अभी अगर आपके पास आईफोन 16 भी है, जैसे यहाँ पे है, या 16 प्रो मैक्स भी है, उसमें भी Apple Intelligence नहीं आएगा क्योंकि वो iOS 18 पे चल रहा है। Apple Intelligence जो है वो आएगा आपको iOS 18.1 पे। तो ये देखिए, ये मेरा 16 प्रो मैक्स मैं यहाँ पे लेके आता हूँ और ये डेजर्ट टाइटेनियम वाला नया, और इसके अंदर Apple Intelligence है। देखिए यहाँ पे सीरी जो है नया वाला वो देख सकते हैं और Apple Intelligence के सारे फीचर्स क्लीन अप वगैरह सब कुछ है। क्यों है? क्योंकि मैंने इसको 18.1 पे update किया हुआ है। अगर आप 18.1 पे update करते हो अपने आईफोन को बीटा वर्जन के अंदर 18.1 का बीटा 5 भी आया हुआ है, तब आपको Apple Intelligence देखने मिलेगा, लेकिन कंपैटिबल फोन पे जैसे 15 प्रो, 15 प्रो मैक्स और 16 की पूरी सीरीज। तो Apple Intelligence यहाँ पे आपको नहीं मिलने वाला, बट कॉल रिकॉर्डिंग आपको मिलने वाली है। मैंने आईफोन 11 पे दिखाया भी है अपने जो iOS 18.1 बीटा 4 की वीडियो है कि कॉल रिकॉर्डिंग वहां पे चल रही है, तो कॉल रिकॉर्डिंग आपको चलाना है, चल जाएगी। 18.1 बीटा 5 अभी जो लेटेस्ट है उस पर update कर लो। और कोई भी आपके पास आईफोन है, पुराने से पुराना आईफोन 10 आर है, 11 है, कोई भी है, उस पर आप कॉल रिकॉर्डिंग चला सकते हो। बस कॉल रिकॉर्डिंग को ट्रांसक्राइब नहीं कर सकते क्योंकि वो एक Apple Intelligence का फीचर है, तो कॉल रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी लेकिन Apple Intelligence नहीं, अगर आपके पास कंपैटिबल फोन नहीं है तो। अब यहाँ पे जो मुद्दे की बात है दोस्तों वो कर लेते हैं कि आपको iOS 18 जो एक बहुत बड़ा update है, बहुत मेजर update है, इसमें बहुत सारे नए फीचर्स एप्पल ने ऐड किया है, रीडिजाइंड आपको कंट्रोल सेंटर देखने मिल रहा है, कंट्रोल सेंटर को आप कस्टमाइज कर सकते हो, फोटोज एप्लीकेशन रीडिजाइंड है, आप इसके अंदर जो है होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन कर सकते हो। यहाँ पे मैंने टैप किया, एडिट पे टैप किया, यहाँ पे कस्टमाइज में गया और मैं सारे जो यहाँ पे आइकन्स है उसको डार्क कर सकता हूँ, वॉलपेपर को लाइट कर सकता हूँ, बहुत सारी चीजें है, लार्ज कर सकता हूँ आइकन्स को। तो ये जो फीचर्स आए हैं, अगर आप इनके लिए update करना चाहते हैं iOS 18.0 पे स्टेबल वर्जन पे, तो ठीक है, अच्छी बात है, कर सकते हैं। बट ये update के अंदर आपको सीवियर Battery ड्रेन देखने मिलने वाला है और जो सीवियर Battery ड्रेन है ये आपका अगर यूजेज एक्सपीरियंस खराब करता है तो मत कीजिए, क्योंकि मेरे फोन की Battery हेल्थ 100% रहने के बावजूद भी यहाँ पे देख सकते हैं आप टाइडल Battery ड्रेन इतना ज्यादा है। तो अगर आपका आईफोन 90% हेल्थ पे है, 85% हेल्थ पे है, तो ज्यादा Battery ड्रेन होगी। इस वजह से अगर आप iOS 18 को अवॉइड करेंगे अभी फिलहाल थोड़े दिन के लिए, जब तक इसका और एक update नहीं आ जाता 18 का 18.0.1 या ऐसा कोई update नहीं आ जाता, तब तक के लिए अगर आप नहीं करेंगे तो अच्छा ही रहेगा। बाकी आप क्या सोचते हैं iOS 18 का, आपका क्या एक्सपीरियंस है, वो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। यही थी कहानी दोस्तों iOS 18 के रिव्यू की। I am sorry late होने के लिए अगेन बोलना चाहूंगा, आप लोग ने बहुत इंतजार किया और थैंक यू सो मच इंतजार करने के लिए, हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका वीडियो पसंद आएगा, पसंद आएगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.